Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में हम NEET exam 24 के रिगार्डिंग दो बड़े अपडेट्स के बारे में बात करेंगे। पहला अपडेट ये है कि नीट 24 के registration फॉर्म की डेट 16 मार्च 24 तक एक्सटेंड कर दी है, यानी कि जिन कैंडिडेट्स ने अभी तक फॉर्म नहीं फिल किया है वो 16 मार्च 24 रात दस बज के पचास मिनट तक इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं और ग्यारह बज के पचास मिनट तक पेमेंट कर सकते हैं। तो ये एक अपडेट है। दूसरे अपडेट के बारे में हम बात करेंगे कि सुप्रीम कोर्ट ने जो private कैंडिडेट और ओपन स्कूल कैंडिडेट्स थे, यानी कि जिन्होंने ट्वेल्थ क्लास पास private से कर रखी थी या ओपन स्कूल से कर रखी थी या स्टेट के ओपन स्कूल बोर्ड से कर रखी थी, तो सुप्रीम कोर्ट ने उनको अभी अलाउ कर दिया है। ये फाइनल डिसीजन दे दिया है सुप्रीम कोर्ट ने। इसके बारे में मैं आपको यहां बता दूं कि जब एनएमसी की जगह पहले एमसीआई हुआ करता था, उसने इस पर रोक लगा दी थी। मतलब कहने का ये है कि जो रेगुलर स्टूडेंट थे ट्वेल्थ के, वही नीट की एग्जाम दे सकते थे। लेकिन इसमें आ, कुछ कैंडिडेट्स ने दिल्ली हाईकोर्ट में इसके रिगार्डिंग केस फाइल किया और दिल्ली हाईकोर्ट ने 2018 में इनको अलाउ कर दिया। अपना फैसला सुनाते समय ये कहा कि private कैंडिडेट या ओपन स्कूल की जो भी कैंडिडेट हैं जिन्होंने ट्वेल्थ क्लास पास की है, वो नीट एग्जाम दे सकते हैं, वो नीट एग्जाम के लिए एलिजिबल हैं। तो एमसीआई ने सुप्रीम कोर्ट में 2018 में ही इस डिसीजन को चैलेंज किया था और ये मैटर तभी से चल ही रहा था। जब जब भी 2018 के बाद information bulletin जारी किया जाता था नीट का, उसमें ये एक लाइन लिखी जाती थी कि ये कैंडिडेट्स, private कैंडिडेट और open school candidate provisionally allow हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन के अकॉर्डिंग अगर supreme court decision ये देता है कि अलाउ नहीं, एलिजिबल नहीं है, तो ये अलाउ नहीं होंगे। अगर ये डिसीजन दे देता है कि ये एलिजिबल हैं तो ये अलाउ होंगे। हर साल यही information bulletin में लिखा आता था, इस बार भी यही लिखा हुआ था और ये प्रोविजनली अलाउ थे अभी तक। और पिछले साल इन स्टूडेंट्स ने एग्जाम भी दिया था, admission भी लिया था। उससे पिछली बार भी यानी 2018 के बाद ये admission लेते आ रहे हैं और इस information bulletin में भी यही बात लिखी गई थी कि ये कैंडिडेट प्रोविजनली अलाउ हैं। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद में ये डिसीजन होगा कि क्या सुप्रीम कोर्ट का फैसला रहता है। तो सुप्रीम कोर्ट ने अभी फाइनल डिसीजन दे दिया है कि ये कैंडिडेट एलिजिबल हैं, यानी कि जो private कैंडिडेट हैं और ओपन स्कूलिंग कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने ट्वेल्थ क्लास पास की है private से या ओपन स्कूल से, वो कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल हैं, वो नीट का एग्जाम दे सकते हैं, admission ले सकते हैं इसमें।
तो ये एक बड़ा अपडेट है। अब इसमें जो एनटीए ने नोटिस दिया है इसी के रिगार्डिंग, application form के एक्सटेंड के रिगार्डिंग जो नोटिस दिया है उसमें ये भी बात लिखी गई है कि जो नीट 24 के लिए चेंजेज प्रपोज्ड थे वो चेंजेज नीट 24 में नहीं होंगे सिलेबस को छोड़ के। यानी कि जो सिलेबस में चेंजिंग हुआ है वो तो रहेगा, सिलेबस चेंज हुआ इस साल वो तो चेंज हुआ सिलेबस ही आएगा, लेकिन सिलेबस के अलावा जो भी चेंज हुआ है 24 में वो नहीं होगा। नीट 23 के जो रूल एंड रेगुलेशन थे वही रूल एंड रेगुलेशन नीट 24 में भी होंगे। तो ये लिखा है एनटीए ने अपने नोटिस में, और इसके रिगार्डिंग Revised information bulletin जारी किया जाएगा। तो ये जो इंफॉर्मेशन बुलेटिन है वो जल्द ही जारी हो जाएगा, तो हम आपको बता देंगे कि इसमें क्या जो चेंज थे वो इफेक्ट नहीं होंगे, लेकिन इतना जरूर है कि जो सिलेबस चेंज हुआ है वो जरूर इफेक्ट होगा। तो ये दो अपडेट्स थे जो मैंने आपको बता दिए हैं। फिर वीडियो को लास्ट में समराइज करके बता देता हूं। पहला अपडेट ये है कि 16 मार्च तक नीट registration की डेट एक्सटेंड कर दी गई है और इसमें इस साल सिलेबस को छोड़ के कोई चेंज नहीं होगा, नीट 23 के रूल रेगुलेशन लागू होंगे। दूसरा अपडेट यह है कि सुप्रीम कोर्ट ने private कैंडिडेट से ट्वेल्थ क्लास पास करने वाले कैंडिडेट को और ओपन स्कूल से ट्वेल्थ क्लास पास करने वाले कैंडिडेट को परमिशन दे दी गई है। वो कैंडिडेट नीट एग्जाम देने के लिए एलिजिबल हैं। तो ये दो बड़े अपडेट्स हैं जो मैंने आपको बता दिए हैं। जैसे ही Revised information bulletin जारी होगा हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। तो मिलेंगे नई अपडेट्स के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए मैं Harsahay Chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।